Varun Gandhi BJP के फैसले से नाराज हैं, लेकिन जाहिर नहीं कर सकते। हालांकि उनको किसी भी पार्टी में अपनी दाल गलती हुई दिखाई नहीं दी है, इसलिए वो जहां हैं वहीं शांत हो गए हैं। लेकिन Varun Gandhi के टैलेंट को कोई भी इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है। वरुण की उत्तेजना और विचारधारा उनकी यूएसपी है, जो आम जन को बहुत पसंद आती है। इसके लिए वरुण के फॉलोअर्स भी खूब ज्यादा हैं। Varun Gandhi को आम जनता उनकी अंदाज की वजह से अच्छा खासा पसंद करती है, जिसे इस्तेमाल करने में bjp, congress जैसी पार्टियां पूरी तरह से पीछे हट रही हैं। उसकी वजह क्या है? क्या Varun Gandhi को ये तमाम पार्टियां कहीं ना कहीं अपने लिए एक बड़ा विकल्प या ये कहें कि एक इनसिक्योरिटी कॉम्प्लेक्स में आते हुए देखते हुए इस स्थिति से नकार रही हैं, इसको पूरी तरह इसे नज़रअंदाज कर रही हैं, इसकी तरफ देखना नहीं चाहती हैं कि Varun Gandhi को जगह मिली तो शायद वो और बड़े बन जाएं। congress की ये छह मजबूरियां रही होंगी जो Varun Gandhi के लिए पार्टी में जगह नहीं बन पाई। जिन लोगों को राजनीतिक खबरों में दिलचस्पी है उन्हें पता है कि Varun Gandhi को bjp से टिकट कटना तय ही था। जी हाँ, क्योंकि वो लगातार पीएम नरेंद्र मोदी और यूपी में योगी सरकार को निशाने पर लेते रहे हैं, पर congress में उनकी जगह क्यों नहीं बन पाई, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। ये बहुत खास सवाल है कि congress ने Varun Gandhi को अपने साथ क्यों नहीं लिया। वरुण का टैलेंट ही बन गया है उनके लिए एक बड़ी समस्या। अगर Varun Gandhi की टीम की माने तो अब वो लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। उनकी टीम ने ये जानकारी अब मीडिया के साथ साझा की है कि वरुण अपनी मां menkagandhi के लिए सुल्तानपुर में चुनाव प्रचार पर ही फोकस करेंगे। यूपी भाजपा अध्यक्ष चौधरी भूपेंद्र सिंह का कहना है कि Varun Gandhi को इस बार पार्टी ने चुनाव लड़ने का अवसर नहीं दिया है, लेकिन वो हमेशा हमारे साथ हैं। उनके बारे में पार्टी नेतृत्व जरूर कुछ बेहतर ही सोच रहा होगा। पीलीभीत से bjp के जतिन प्रसाद के नाम की घोषणा के बाद congress नेता अधीर रंजन ने उन्हें congress में आने का ऑफर भी दे दिया।
और bjp पर अच्छा खासा तंज कर दिया। उनके नाम में गांधी परिवार होने के चलते bjp ने टिकट नहीं दिया। Varun Gandhi के congress में जाने की बात चल रही थी, लेकिन वो नहीं बनी। आइए बताते हैं कि किन मजबूरियों के चलते Varun Gandhi उधर नहीं जा पाए। विचारधारा का सवाल। वरुण ही नहीं, संजय गांधी भी हिंदुत्व की विचारधारा के बेहद नजदीक थे, लेकिन वो congress में ही थे। congress और bjp दोनों ही पार्टियां जब किसी को शामिल नहीं करना होता है इन्हें, तो विचारधारा के मुद्दे का बोर्ड लगा देती है। हालांकि शामिल करने के लिए हृदय परिवर्तन की बात कही कर दी जाती है, यानी कुछ भी हो सकता है। Rahul गांधी से पिछले साल एक इंटरव्यू के दौरान पूछा गया था कि क्या उनके चचेरे भाई Varun Gandhi congress में लौटे तो उनका स्वागत होगा। इस पर उन्होंने उत्तर दिया था कि हमारी विचारधाराएं एक समान नहीं हैं। Rahul गांधी ने कहा था कि उन्होंने किसी समय और शायद आज भी उस विचारधारा को स्वीकार किया और मैं उस बात को स्वीकार नहीं कर सकता। मैं उनसे मिल जरूर सकता हूं, उन्हें गले लगा सकता हूं, लेकिन उस विचारधारा को स्वीकार नहीं कर सकता जिससे वो जुड़े हुए हैं। मेरे लिए ये असंभव है। Rahul गांधी ने ये कहते हुए Varun Gandhi की बात से पल्ला झाड़ लिया। Varun Gandhi को लेकर सस्पेंस बरकरार चलता रहा। क्या स्वीकार कर लेंगे congress का ऑफर? क्या अब congress के साथ कोई बात बन सकती है? ये भी एक सवाल है। लेकिन अब फाइनल हो गया है, Varun Gandhi लोकसभा चुनाव नहीं लड़ने वाले, menkagandhi के लिए चुनाव प्रचार करेंगे। 40 साल के बाद भी गांधी परिवार के एकजुट होने की स्थितियां दिखाई नहीं देती हैं। congress के अधीर रंजन के ऑफर के बाद भी congress इस मामले पर अपनी नजर तो रखे हुए है, लेकिन इस पर कदम नहीं बढ़ा रही। bjp ने Varun Gandhi का टिकट काट दिया है। congress से उन्हें क्या वाकई में शामिल होने का ऑफर भी मिला है? अधीर रंजन मजाकिया तौर पर अक्सर बहुत कुछ कह जाते हैं। दरअसल मैं आपको बताती हूं, Varun Gandhi 3 बार bjp की विचारधारा के साथ ही संसद में पहुंच चुके हैं। इसके साथ ही उनकी मां लगातार सांसद और मंत्री रही हैं bjp की अगुवाई वाली सरकार में। Varun Gandhi bjp के साथ रहते इस कदर कट्टर हिंदू हो चुके हैं कि एक बार उन पर अल्पसंख्यकों के खिलाफ उकसाऊ भाषण देने का आरोप में एफआईआर भी दर्ज हो चुकी है। Varun Gandhi पर पीलीभीत में एक बार चुनाव प्रचार के दौरान अल्पसंख्यकों के बारे में आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल करते हुए भड़काऊ भाषण देने का आरोप लगा था। उन्होंने इस चुनावी सभा में कहा था, यह हाथ नहीं है, ये एक कमल की ताकत है जो किसी का सिर कलम कर सकता है। Varun Gandhi के पिता संजय गांधी को भी हिंदुत्व के लिए समर्पित नेता माना गया है।
लेकिन Varun Gandhi के ये भड़काऊ भाषण कई जगह उनके खिलाफ भी नजर आए। उनकी यूएसपी भी बने। लाल किले के पास एक मुस्लिम बस्ती को, जिसे दिल्ली में मिनी पाकिस्तान के नाम से उस दौर में जाना जाता था, उस वक्त संजय गांधी ने जबरन उस जगह को खाली करवाया था। प्रसिद्ध पत्रकार तवलीन सिंह ने अपनी किताब में लिखा है कि संजय गांधी ने स्लम रिमूवल के नाम पर इमरजेंसी के समय ये काम किया था। इस काम की जिम्मेदारी उन्होंने अपने पसंदीदा अधिकारी जगमोहन मल्होत्रा को दी। ऐसा बताया जाता है कि जगमोहन ने एक मीटिंग में कहा था कि जामा मस्जिद के बीच सारी चीजों को हटा दिया जाए, मैं दूसरा पाकिस्तान नहीं चाहता। हालांकि जगमोहन ने ऐसी किसी मीटिंग की बात को बाद में पूरी तरह से नकार दिया था। ये वही जगमोहन है जो बाद में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में मंत्री बने और एक बार फिर लाल किले के आसपास के अवैध कब्जे को खत्म करवा रहे थे। Rahul के हर प्रतिद्वंदी को जड़ में ही खत्म करना पार्टी की मजबूरी बन गई है क्या? ये भी एक सवाल है। congress में ऐसी रणनीति पर काम हो रहा है कि rahul gandhi के सामने किसी और को शायद ही कभी उभरने का मौका मिले। यहां तक कि rahul gandhi की बहन प्रियंका गांधी को भी उतना ही उड़ने दिया जाता है जहां से उन्हें कंट्रोल किया जा सके। प्रियंका गांधी वाड्रा को कभी rahul gandhi से अधिक हैसियत की बात छोड़िए, उनके बराबर भी जगह नहीं दी जाती है। यही कारण है कि congress अध्यक्ष पद के लिए शशि थरूर जैसे व्यक्तियों को भी जगह नहीं मिली और मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम को आगे बढ़ाया गया। congress में ऐसे तमाम नेता हैं जो rahul gandhi से अधिक योग्य हैं, पर उन्हें इतना मौका नहीं मिला। ऐसे में Varun Gandhi को कितनी जगह मिलेगी, अपने आप में बड़ा सवाल है। Varun Gandhi की तेवर, उनके अंदाज congress के काम आ सकते थे, लेकिन congress ने Varun Gandhi के लिए पूरी तरह नो एंट्री का बोर्ड लगा रखा है। यहां पर एक और बात दिखाई देती है, सोनिया गांधी और menkagandhi के बीच की दूरी आज उनके बच्चों की दूरी में तब्दील हो चुकी है। अक्सर ये देखा गया है कि दो परिवारों के बीच में जो भी विवाद पुराने होते हैं वो बच्चों के साथ बड़े हो जाते हैं और वो आगे फिर रिवायत में शामिल हो जाते हैं। इसी तरह से सोनिया गांधी और menkagandhi के बीच में जो भी विवाद रहा वो अभी भी उनके बच्चों के रूप में दूरी के तौर पर साफ दिखाई देता है। Varun Gandhi और rahul gandhi कभी मिलते हुए दिखाई नहीं देते हैं। केदारनाथ में दोनों की मुलाकात एक बार संजोग से दिखाई दी थी, उसकी काफी चर्चा भी हुई थी, लेकिन दोनों के बीच में उस मुलाकात के बाद भी बहुत ज्यादा सहजता दिखाई नहीं दी है। तीनों बच्चे अपनी माओ के ही द्वारा आज भी गवर्न किए जाते हैं। सोनिया गांधी और menkagandhi दोनों में से किसी की तरफ से भी अभी तक प्यार, मोहब्बत और परिवार को एक करने वाला कदम नहीं उठाया गया।
क्या Varun Gandhi अमेठी और रायबरेली से सीट चाहते थे? इसमें कोई दो राय नहीं है कि Varun Gandhi अपने पिता और दादी से जुड़ी हुई सीट को विरासत के तौर पर अपने साथ रखना चाहते थे। संजय गांधी सबसे पहले अमेठी के राजकुमार के तौर पर जाने गए। उसके बाद गांधी परिवार के बाकी लोग अमेठी से दिखाई दिए, चाहे उसमें राजीव गांधी हों या फिर सोनिया गांधी हों। congress सांसद अधीर रंजन ने तो Varun Gandhi को congress में शामिल होने का ऑफर भी दे दिया था। ऐसी खबरें चल रही थी कि Varun Gandhi को लेकर जारी चर्चाओं के दौर के बीच congress आलाकमान ने अमेठी के कार्यकर्ताओं से फीडबैक लिया है। Varun Gandhi को लेकर congress कार्यकर्ताओं में दो राय देखने को मिली। एक खेमा चाहता है कि Rahul प्रियंका गांधी के ना लड़ने की दशा में वरुण को निर्दलीय अमेठी से लड़ा ले और congress सपा उनका समर्थन करे। एक गुट ये कहता है कि सोनिया गांधी के बाद इस पीढ़ी से congress में Rahul प्रियंका हैं तो तीसरा गांधी क्यों चाहिए। जाहिर है कि अगर Varun Gandhi रायबरेली या अमेठी से चुनाव लड़ते हैं तो जीत चाहते हैं, तो वे न केवल परिवार की विरासत वाली सीट से एमपी बनेंगे बल्कि पार्टी के लिए एक उम्मीद भी बन जाएंगे। 1977 में संजय गांधी अमेठी से हारे थे, लेकिन 1980 में उन्हें जीत मिली। इसी साल उनका निधन हो गया। फिर उपचुनाव में राजीव गांधी जीते। संजय विचार मंच और गली-गली में शोर है, राजीव गांधी चोर है का नारा उस वक्त दिया गया। menkagandhi का राजनीतिक करियर rahul gandhi के पिता राजीव गांधी के खिलाफ ही शुरू हुआ था, जो अब तक खत्म नहीं हुआ है। इस बीच दोनों परिवारों में काफी कड़वाहट घुलती रही, जो Varun Gandhi के congress में जाने के लिए हर दौर में एक नकारात्मक वजह बनी। 1980 में संजय गांधी के विमान हादसे में मौत के बाद menkagandhi के लिए परिवार में सब कुछ बदल गया था। संजय गांधी जब जीवित थे तब उनकी तूती बोलती थी। बहुत से मामलों में वो अपनी मां इंदिरा गांधी की भी नहीं मानते थे। संजय गांधी की विरासत अब राजीव के हाथों में जा चुकी थी। इंदिरा और मेनका छोटी-छोटी बातों पर लड़ पड़ते थे। खुशवंत सिंह ने अपनी किताब में लिखा है कि अनबन इतनी बढ़ गई कि दोनों का एक छत के नीचे साथ रहना तक मुश्किल हो रहा था और एक दिन मेनका को घर से बाहर निकलने के लिए मजबूर होना पड़ा। उन्नीस सौ तिरासी में अकबर अहमद डम्पी और संजय गांधी के अन्य पुराने साथियों के साथ मिलकर menkagandhi ने राष्ट्रीय विचार मंच नाम से एक पार्टी बना ली।
शुरुआती दौर में संजय विचार मंच से बड़ी संख्या में लोग जुड़े। menkagandhi की सभाओं में भारी भीड़ होती थी, पर उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा की हत्या के बाद congress पार्टी को एक जीवन दान मिल गया। सहानुभूति वाली लहर अब यहां पर शिफ्ट हो चुकी थी। विपक्ष के बड़े-बड़े नेता चुनाव हार गए थे। उन्नीस सौ चौरासी का लोकसभा चुनाव menkagandhi ने राजीव गांधी के खिलाफ अमेठी से निर्दलीय लड़ा। उन्होंने नारा दिया कि गली-गली में शोर है और राजीव गांधी चोर है। जाहिर है कि उस लहर में ये नारा काम नहीं करने वाला था और menkagandhi को हार का मुंह देखना पड़ा। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में menkagandhi जनता दल में शामिल हो गई। उन्नीस सौ नवासी में पीलीभीत से जनता दल के टिकट पर चुनाव लड़ा और सांसद बनी। सुल्तानपुर से मेनका को bjp ने टिकट देकर अब दाव खेला है। bjp का दाव भी Varun Gandhi के लिए उल्टा पड़ गया। bjp ने menkagandhi को सुल्तानपुर से टिकट दे दिया। उम्मीद की जा रही थी कि इस बार bjp से मां बेटे दोनों को टिकट नहीं मिलने वाला है। अगर ऐसा हुआ होता तो बहुत उम्मीद थी कि वो दोनों बिना किसी शर्त के congress में शामिल हो जाते और ये हो भी सकता था कि वे निर्दलीय चुनाव ही लड़ जाते, पर ऐसा नहीं हुआ। अब menkagandhi को bjp का टिकट मिल गया। अब congress में जाने का इनके पास कोई वजह खास नहीं रह जाती है और इसका संदेश भी गलत जाएगा। bjp ने ऐसा तीर चला दिया कि अब वरुण के पास कोई मौका नहीं छोड़ा है कि वो चुपचाप से अपनी मां का प्रचार करें, यानी कि bjp का प्रचार करें। अब Varun Gandhi के पास और कोई विकल्प नहीं बचा है। ऐसे में Varun Gandhi सिर्फ अपनी माता के प्रचार के लिए सुल्तानपुर में दिखाई देने वाले हैं और ऐसा उन्होंने कहा भी है। इसके अलावा Varun Gandhi ने कई और पार्टियों के साथ संपर्क बनाने की इस बीच में कोशिश की थी। कई बार लोगों ने इस बात की भी चर्चा की जब संसद में डिंपल यादव के साथ बातचीत करते हुए Varun Gandhi दिखाई दिए थे कि शायद Varun Gandhi किसी तरह से समाजवादी पार्टी से चुनाव लड़ने की कोशिश न कर रहे हों, Varun Gandhi समाजवादी पार्टी से समर्थन लेने की कोशिश न कर रहे हों। लेकिन इन सब बातों को अब पूरी तरह से अल्पविराम मिल चुका है, क्योंकि Varun Gandhi का टिकट bjp से कट चुका है और किसी भी पार्टी ने Varun Gandhi का नाम या उनसे आगे चर्चाओं का सिलसिला नहीं बढ़ाया है। यानी कि कुल मिलाकर Varun Gandhi के पास उस वक्त जब वो आगे बढ़ सकते हैं, उन्हें वहां पर पॉज मोड में डाल दिया गया है। पिछली बार भी चुनाव के वक्त में Varun Gandhi के एमएमएस ने काफी खलबली मचा दी थी। उनकी मां menkagandhi इस बात से काफी ज्यादा परेशान हो उठी थी। Varun Gandhi के करियर पर वो एक बड़ा धब्बे की तरह सामने आया, जिसने Varun Gandhi का काफी नुकसान किया। लेकिन अपने अंदाज, अपने बोलचाल, अपनी जबान से Varun Gandhi ने अपनी छवि अपने पिता की तरह एक मजबूत नेता के बनाने की कोशिश की, लेकिन अब वो छवि भी उनके विपरीत जा रही है, क्योंकि जिस पार्टी के साथ वो हैं वहां पर वो उस छवि को हजम नहीं कर पा रहे हैं।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ Newsnasha.